Bharat ने चेन्नई टेस्ट में बांग्लादेश को हरा दिया।
ये देखिए खेल रह गया है या था, ना ज्यादा बारिश आई ना ज्यादा पानी आया और हमारे अरमानों पे सारा पानी बह गया।
कि जी बांग्लादेश पेल देगा India को, बांग्लादेश ये कर देगा, और बांग्लादेश को भी पकड़ के बजा दिया, बांग्लादेश को भी पकड़ के बजा दिया।
ऑब्वियसली हिंदुस्तान बहुत अच्छी क्रिकेट खेल रहा है। अब हम क्या कह सकते हैं उनकी क्रिकेट के बारे में। अब बॉलिंग उनकी पूरी।
और Ashwin what a guy, fifer भी कंप्लीट किया बल्कि सौ भी किया इसमें, और फिर with the ball he is a pure magician यार।
ये देखकर आज का मैच दिल करता है कि काश Ashwin जैसा कोई खिलाड़ी pakistan के पास भी होता। बैटिंग में सेंचुरी, विकेटों में छह विकेटें।
भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ बहुत बड़ी ये रन के हिसाब से जीत है।
भाई pakistan को दस विकेट से हराने वाली बांग्लादेश को India ने चौथे दिन के पहले सेशन में दो सौ अस्सी रन के बड़े मार्जिन से हरा के
आज भाइयों ने बजा दी तुम्हारी, ये बोला ना कि भाई आए चढ़ गए।
या मेरे मालिक इनको हिदायत अता फरमा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AP Hindustan चैनल पे। तो फ्रेंड्स, India और बांग्लादेश के बीच हुए पहले टेस्ट मैच के अंदर भारत ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए मैच के चौथे दिन ही निपटा करके दो सौ अस्सी रन से अपना पहला मैच जीत लिया है। और इसी के साथ सभी दावों कयासों पर भारत ने पानी फेर दिया है, जिसमें ये कहा जा रहा था कि क्योंकि बांग्लादेश अभी अभी pakistan के अंदर ही pakistan को बुरी तरह से हरा करके भारत पहुंची थी और इनफैक्ट बांग्लादेशी कैप्टन संटो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी काफ़ी कॉन्फिडेंटली कहा था कि वो भारत को भारत के अंदर ही हराएंगे। लेकिन फिलहाल तो भारत के दो प्लेयर्स Zadeza और Ashwin ने ही बांग्लादेश को न सिर्फ अपनी बॉलिंग से ही बैटिंग से भी नचा नचा के मारा। और ये भी कहना कम नहीं होगा कि इन दोनों को बदौलत ही भारत ने पहले टेस्ट मैच के अंदर बांग्लादेश के ऊपर शानदार जीत दर्ज की है, जिसमें पंत और शुभमन गिल ने भी शानदार परफॉर्मेंस किया। और यही एक टीम की खासियत होती है, किसी एक या दो प्लेयर के नहीं खेलने से टीम पर कोई फर्क नहीं पड़ता। और यह खासियत आपको याद होगा कि कुछ समय पहले तक ऑस्ट्रेलियन टीम में काफ़ी दिखती थी।
सोचा तो आपने होगा कि आज संडे का दिन है और पूरा दिन जरा मैच के मजे लेंगे, लेकिन पहले सेशन में मैच अपने नाम कर लिया और थोड़ी सी रेजिस्टेंस आई शकीब और शांतु के, और फिर जैसे शकीब आउट हुआ फिर तो चल तू चल तो मैं आया, साइकिल स्टैंड की तरह विकेटें गिरी हैं। और Ashwin what a गाय, जैसे ही Ashwin बॉलिंग करने के लिए आया अपने पहले ही ओवर में शकीब, और उसके बाद एक के बाद एक, एक के बाद एक विकेटें, और फाइफर भी कंप्लीट किया, बल्कि और भी आगे काम चला गया, काम आगे बढ़ गया और सौ भी किया इसमें। तो he is one of those cricketers के जो ये काम पहले भी कई बार कर चुका है और जो कि बहुत ही बड़े फख्र की बात होती है, फाइफर भी लेना और सौ भी करना उसी मैच में, it's not easy at all. मैंने इंटरव्यू वगैरह ये अभी रिसेंट सौ के बाद भी पढ़ देखा ये Ashwin का, तो he is amazing. कह रहा है मैं अपनी बैटिंग पे भी अच्छी खासी मैं मेहनत करता हूँ, ऐसी तो सौ नहीं आ जाता ऑल ऑफ अ सडन, तो बात भी ठीक है, नंबर आठ पे खेलते हुए ऐसी बल्ले से सौ तो नहीं आ जाता ना, वो भी वहां पे कि जहां पे बाकी स्ट्रगल भी कर रहे हों। और फिर with the ball he is a pure magician यार, जितनी भी तारीफ करें इसकी कम है, दोनों की, Zadeza की और इसकी भी, बट he was amazing. जैसे गेंद दिया है, जैसे ही कप्तान ने बॉल पकड़ाई है और जो विकटें हैं ठा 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 करके आई हैं, और अपने होम ग्राउंड में इतने बड़ी तादाद में आज लोग मैच देखने आए, संडे का दिन, लोकल बॉय है, इतनी अच्छी और शानदार performance. Last time when he played against England तो he was the player of the match, जिसमें सौ भी किया था और उसमें आउट भी किए थे, तो he was the player of the match and obviously no doubt he would be the player of the match here too. बहुत ही शानदार बात है। और बर्थडे भी है, थर्टी एट इयर्स, तो अपने आप ही को आ, दुनिया तो गिफ्ट देती रहती है, लेकिन अपने आप को बर्थडे पे गिफ्ट देना ये बहुत बड़ी बात है। तो अब देखिए बांग्लादेश, बिल्कुल इनको समझ ही नहीं आ रही क्या करना है क्या नहीं करना। इनको खुद से कि दो तीन ओवर क्रीज पे स्टे कैसे कर लें, किसी ना किसी तरीके से थोड़ा सा आगे चले जाएं, तो बिल्कुल ऐसा लगा कि जैसे टेल खेलती है बिल्कुल वैसे ही खेल के गए हैं। और ये अब pakistan में लिटन दास और मेहदी ये आउट ही नहीं होते थे, अब ये मेहदी हसन, ये लिटन दास कैसे, मतलब तू चल तो मैं आया वाला, बिल्कुल इनको समझ ही नहीं आ रही क्या करना है क्या नहीं करना।
ये देखकर आज का मैच दिल करता है कि काश Ashwin जैसा कोई खिलाड़ी pakistan के पास भी होता। बैटिंग में सेंचुरी, विकेटों में छह विकेटें। ये देखकर आज का मैच दिल करता है कि काश Ashwin जैसा कोई खिलाड़ी pakistan के पास भी होता। बैटिंग में सेंचुरी, विकेटों में छह विकेटें।
pakistan को हराने के बाद ये टीम चौथे नंबर पे चली गई और सबने समझो ओ जी पता नहीं क्या टीम आ गई है जी, फड़का देगी india को सब कुछ। लेकिन उसके बाद देख लें आप, Zadeza ने मारा, Ashwin ने मारा, फिर ऋषभ पंत ने कुट लगाई, फिर गिल ने कुट लगाई। ये थी इनकी बॉलिंग। कहां गए pakistan में तो बांग्लादेश के फास्ट बॉलर तो वेस्ट इंडीज के फास्ट बॉलर लग रहे थे, संभल ही नहीं रहे थे। मेहदी हसन ऐसे बना हुआ था जैसे पता नहीं कोई मतलब अनिल कुंबले आ गया, कोई समझ ही नहीं आ रही है। तो ये थी इस टीम की वैल्यू जो india ने बताया है। जाहिर सी बात है एक टीम टॉप पे और उसके बाद जो नीचे की टीम का जाहिर कोई मुकाबला तो रखना है ना।